Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ये डेंटोनिक जो पिल्स होती है, क्या वो बच्चों के लिए teething के लिए यूज़फुल है या नहीं है। ओके, तो ये मैंने परचेज़ किया है पास के मेडिकल शॉप से। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो। आप जब भी इसे परचेज़ करें, इसके मैन्युफैक्चर और एक्सपायरी डेट देख ले। आप बच्चे के लिए कोई भी प्रोडक्ट ले, उसका मैन्युफैक्चर और एक्सपायरी डेट देखना बहुत ज़रूरी है। तो इसका एमआरपी है सेवनटीन सेवेंटी रुपीज़ और इसमें फिफ्टीन ग्राम प्रोडक्ट आता है। इस तरह की छोटी छोटी ये पिल्स आती है। तो मैंने इसे use करना स्टार्ट किया जब मेरी baby five five and half month की थी। तो उससे teething में आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। अगर आपके बेबी के जो टीथ नहीं आ रहे हैं फिर भी आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं जब भी आपको लगे कि अब आने वाला है। तो इसे use कैसे करना है, ये बॉक्स पे इंस्ट्रक्शंस दी हुई है कि आपको three pills at a time, एक बार में थ्री पिल्स देनी है और दिन में थ्री टाइम्स, तीन बार आपको देना है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट है या कैल्शियम की मात्रा है जो बच्चों के teething के लिए बहुत अच्छी होती है, टीथ और बोन्स के लिए। कैमोमाइल है जो बच्चों को सूजन, दर्द वगैरह है उससे रिलीफ देगा। इसका प्राइस है सेवेंटी रुपीज़। आप ये कोड को स्कैन करके और भी इसकी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे देख सकते हैं। तो ये एक टोटली होम्योपैथिक प्रोडक्ट है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, लेकिन अगर आपके बेबी को teething में प्रॉब्लम हो रही है तो ये काफ़ी हेल्प करेगा। तो आपको इसे लेना कैसे है, ये देखिए इस तरह की छोटी छोटी पिल्स आती है। तो आप इसे बेबी के मुंह में एक एक पिल करके रखें, ये तीनों साथ में ना दे क्योंकि आपका बेबी अभी बहुत छोटा है तो चोकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये पिल आपको बेबी को दे देना है, मुंह में रख देना है। तो ये काफ़ी सॉफ्ट और मीठी मीठी पिल्स होती है, तो बेबी इसे अच्छे से खा लेगा। बेबी खुद से ही इसे ले लेगा। आपको बस इसे बेबी के मुंह में एक एक करके रख देनी है, ठीक है। तो चलिए गाइज़, अगर आपको मेरा रिव्यू अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.